दोस्तों, ये जो अंधभक्त हैं ये पूरी तरीके से पागल हो चुके हैं, पूरी तरीके से पागलपने का इनको एक दौरा पड़ चुका है। जहां पर कल नरेंद्र मोदी का जन्मदिन था, उनको केक खिलाना चाहिए था या फिर उनको मिठाइयां खिलानी चाहिए थी, वहीं दूसरी तरफ अंधभक्त पता है क्या कर रहे थे, वो नरेंद्र मोदी को गोबर खिलाने का काम कर रहे थे। जी नहीं, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, बिल्कुल सच बोल रहा हूं और बाकायदा इस चीज की एक वीडियो क्लिपिंग निकाल करके लाया हूं। क्या है पूरा मैटर जानेंगे इस वीडियो के अंदर। दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में, उस सेगमेंट में जिसका नाम है भक्तोलॉजी, अंधभक्तों की शाखा, जहां पर हम लोग जम करके इन चड्डीधारी चिंटुओं की वाट लगाते हैं, इनकी खटिया खड़ी करते हैं और साथ ही इनके सुप्रीम लीडर्स के सामने बड़े सवाल रखने का काम करते हैं, इनके सुप्रीम लीडर्स को पूरी तरीके से एक्सपोज करने का काम करते हैं। कल नरेंद्र मोदी का जन्मदिन था और इसी भक्तोलॉजी की वीडियो में एक खास वीडियो आपके सामने लेकर आया था, जहां पर साक्षात एक भक्त को आपके सामने रखा और उसको इंटरव्यू करने का काम किया। बहुत सारे लोगों ने वीडियो देखी, उनको पसंद भी आई, लेकिन कुछ लोगों को ये वीडियो समझ नहीं आई। आपको बता देता हूं, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो को जरूर देखिए, लेकिन पहले ही बता देता हूं कि एक सटायर वीडियो है, इसमें मनोरंजन के साथ साथ असली मुद्दों को आपके सामने रखने की कोशिश करी गई है, भक्तों के गोबरपन को निकालकर आपके सामने रखने की कोशिश करी गई है। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो आई बटन पे जाकर क्लिक करें, वीडियो जरूर देखें, आपका भरपूर मनोरंजन होगा और आपको ढेर सारी हंसी आने वाली है। अब आते हैं इस वीडियो के अंदर और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आखिरकार किस तरीके से नरेंद्र मोदी को उनके भक्तों ने केक खिलाने का, गोबर केक खिलाने का काम किया है। शुरुआत लेकिन करना चाहूंगा जरा गोदी मीडिया से। कल मोदी जी का जन्मदिन था तो कल मैंने बात करी भक्तों के बारे में, लेकिन गोदी मीडिया का रिएक्शन निकालकर आपको दिखाना चाहता हूं आखिरकार किस तरीके से बीजेपी IT cell का एक टूल किट हमारे को देखने को मिला। कल मैंने आपको दिखाया अपनी वीडियो में, लेकिन उसके बाद शाम तक मेरे को देखने को मिला गोदी मीडिया का टूल किट। जी हां, नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के दिन पर भी गोदी मीडिया अपना टूल किट चलाने का काम कर रहा था। नरेंद्र मोदी का जन्मदिन है और उनको उनके भक्त या फिर गोदी मीडिया के जो लोग हैं वो निकलकर अपने आप विश तक नहीं कर सकते, बर्थडे पे उनको शुभकामनाएं भी नहीं दे सकते, इसके लिए भी उनको एक टूल किट सर्कुलेट करना पड़ता है। गोदी मीडिया का टूल किट क्या है, देख सबसे पहले आपके सामने रखना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर। काए काए कौआ, यानी कि दीपक चौरसिया का ट्वीट देखिए। गांधीनगर विश कर रहे हैं मोदी जी को, फोटो उनके साथ है। गांधीनगर बनारस से लेकर विदेशों तक मैंने आपको करीब दो दशक से भी ज्यादा अधिक समय तक कवर किया है और 2014 तो से तो और ज्यादा नजदीक से। कुछ लोग आपकी आलोचना कर सकते हैं, लेकिन कोई भी आपके काम राष्ट्र के लिए ऊर्जा से भरपूर प्रतिबद्ध समर्पित प्रयासों से इनकार नहीं कर सकता। दीपक चौरसिया का एक ट्वीट। अब आपको दिखाना चाहता हूं एक और ट्वीट, और उसको देखने के बाद आपको पता चलेगा कि आखिरकार मैजिक कैसे होता है और गोदी मीडिया का IT से गोदी मीडिया का जो टूल किट है आखिरकार वो क्या होता है। जरा देखिए नवीन कपूर के इस ट्वीट को, एएनआई के ये पत्रकार है नवीन कपूर ने ट्वीट किया, एक फोटो डाली मोदी जी के साथ, और ऊपर ट्वीट में लिखा कि from Gandhinagar to Banaras to Madison to Houston covered you for more than a decade and even more closely since 2014। क्या आपको ये सब बातें सुनी नहीं लग रही? जी हां, ये सब बातें सुनी हुई लग रही हैं। दीपक चौरसिया के ट्वीट में जो बातें हिंदी में लिखी गई, नवीन कपूर के ट्वीट में वही सेम बातें इंग्लिश में लिखी गई थी। यानी कि godi media को नरेंद्र मोदी को विश करने के लिए भी एक टूल किट सर्कुलेट करना पड़ता है। कितने ज्यादा अल्लड़, कितने ज्यादा बेवकूफ, कितने ज्यादा गवार और कितने ज्यादा आलसी ये लोग होंगे, जरा इस चीज को आप समझने की कोशिश करिए। नरेंद्र मोदी को, अपने सुप्रीम लीडर को जो खुद निकलकर विश भी नहीं कर सकते, आखिरकार वो मोदी के भी सच्चे भक्त हैं ही नहीं। आगे आपको दिखाना चाहता हूं कि आखिरकार मुझे और कल क्या क्या भक्त मटेरियल मिला। एक वीडियो मेरे हाथ लगी, तेजिंदर पाल सिंह बग्गा की वीडियो। ये आदमी पहले तो नेता बनना चाहता, सबसे पहले सॉरी, ये आदमी सबसे पहले IT cell का हेड बनना चाहता था, वो इसकी बनने की औकात नहीं थी। उसके बाद ये आदमी बनना चाहता था नेता, विधायक, इसने टिकट ली लेकिन मुंह के बल हार गया, कुत्ते ने भी इसको वोट नहीं करा। उसके बाद ये भाई साहब आज की डेट में बनने निकले एक रैपर। जी हां, it's your boy Badshah Yo Yo Honey Singh के बाद it's your boy Tejinder Pal Singh Bagga सामने आ चुके हैं। कल मोदी के जन्मदिन पर इन्होंने एक रैप वीडियो डाला, और क्यों डाला, क्यों वो वीडियो मैंने सुना, मैं अभी तक अपना सर पकड़ के फोड़ने का मन कर रहा है इस टाइम पर मेरा। आप जरा इस वीडियो की थोड़ी सी झलकी देखिए और जरा देखिए कि आखिरकार क्या गंध मचाने का इस आदमी ने काम किया है और भक्त इतने लाउड क्यों होते हैं, इस चीज का भी इस आदमी ने एक लॉजिक देने की कोशिश करी। जरा देखिए इस वीडियो को।
और बहुत बुरा हाल था, करप्शन में तोड़ रहे हम जो रिकॉर्ड थे, इसी मुद्दे पे पूरी दुनिया में टॉप थे। ऐसे में दिखी हमें एक होप, होप का नाम था बस मोदी, जिसने करप्शन की कबर है खोदी।
तो देखा आपने, अच्छा हुआ ये आदमी विधायक नहीं बना, अच्छा हुआ ये आदमी एमएलए का इलेक्शन नहीं जीता। अगर जीत जाता तो इसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी की क्या हालत होती, आप समझ सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। अब आगे बढ़ना चाहता हूं और, और कुछ भक्तों के ट्वीट्स रखना चाहता हूं आपके सामने। भक्तों को कल बहुत ज्यादा बुरा और डेफिनेटली लगता ही, क्योंकि यकीनन सी बात है, जब उनके अब्बा जी के खिलाफ ट्वीट ट्रेंड चलाया जा रहा था, ये कहा जा रहा था कि आज बेरोजगार दिवस है, और ट्रेंड भी किस तरीके से मिलियंस ऑफ ट्वीट्स उस पर किए जा रहे थे, जहां पर नरेंद्र मोदी के जन्मदिन वाले ट्रेंड पे कुछ लाखों ट्वीट थे, वहीं दूसरी तरफ बेरोजगार दिवस वाला जो ट्रेंड था उसके ऊपर मिलियंस ट्वीट्स थे, और इस चीज से भक्तों की पूरी तरीके से जलकर राख हुई पड़ी थी। जलन में किस तरीके के ट्वीट करे भक्तों ने, जरा दिखाना चाहूंगा आपको स्क्रीन के ऊपर, और कितनी बड़ी हिपोक्रेसी उन ट्वीट्स में छुपी हुई थी आपको यह भी दिखाना चाहता हूं स्क्रीनशॉट के माध्यम से। अकॉर्डिंग टू गोदी जर्नलिस्ट, एक गोदी जर्नलिस्ट इनका नाम है मीनाक्षी जोशी, उन्होंने ट्वीट करा अखंड पनौती दिवस, हैशटैग चल रहा था कल भी ये, उसमें इन्होंने बोला कि मनाने वाले ये भारत की संस्कृति नहीं है। अब इनको संस्कृति याद आ रही है जब मोदी जी को पनौती बोल रहे हैं या फिर इस तरीके के ट्रेंड उनके जन्मदिन पर चल रहे हैं। अब जो लोग ये बोल रहे हैं मैं उनसे सहमत हूं या नहीं हूं ये अलग बात है, लेकिन जब इस तरीके के ट्रेंड चल रहे हैं मोदी जी के जन्मदिन वाले दिन तो इनको मिर्चें लग रही हैं। ये लिखती हैं कि अखंड पनौती दिवस मनाने वाले ये भारत की संस्कृति नहीं है, ये नहीं है भारत की, क्या है भारत की संस्कृति अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं। सोनिया गांधी के जन्मदिन पर क्या ट्रेंड चलाया जाता है, जरा देखिए अपनी स्क्रीन पर, इसी ग्राफिक में डाला हुआ है बार डांसर डे।
अंतर्राष्ट्रीय बार डांसर डे, इस तरीके के ट्रेंड सोनिया गांधी के जन्मदिन पर चलाए जाते हैं। और जो ट्रेंड नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर चलाए जाते हैं वो कितने सभ्य हैं इसके सामने, ये आप खुद समझ सकते हैं। नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर चलता है बेरोजगार दिवस, नेशनल अनएम्प्लॉयमेंट डे, लेकिन किसी को भी क्या गालियां देने का काम किया जाता है? क्या किसी के भी चरित्र के ऊपर और खासकर से किसी महिला के चरित्र के ऊपर सवाल खड़े करे जाते हैं? मीनाक्षी जोशी ये लिख रही हैं, एक महिला है खुद ही, एक गोदी पत्रकार है, एक महिला भी है, जब वो ऐसी बातें लिखती है तो कहां चली जाती है मीनाक्षी जोशी जिस दिन सोनिया गांधी जैसे लोगों का जन्मदिन हो। सोनिया गांधी नहीं, तमाम ऐसे लोग जो अपोजिशन के, चाहे मेल हो चाहे फीमेल्स हो, इसी तरीके की घटिया बातें करी जाती है उनके लिए। ये आपके सामने रखना चाहता था। अब आगे बढ़ना चाहता हूं और आपको दिखाना चाहता हूं, कल नरेंद्र मोदी का जन्मदिन था, मैंने कल वीडियो बताया था कि आज नरेंद्र मोदी ई ऑक्शन कर रहे हैं एबीपी न्यूज के माध्यम से। अब नरेंद्र मोदी ने ई ऑक्शन करने की बात करी और कहा कि जो तोहफे मुझे मिलते हैं मैं उनका ई ऑक्शन करूंगा, लेकिन मैं ये न्यूज पढ़ के जो मैं आपको दिखाने वाला हूं मैं चकरा गया पूरी तरीके से, क्योंकि जो चीज नरेंद्र मोदी ने कल बेच दी वो देश के लिए अमूल्य थी, कोई वैल्यू ही नहीं थी उसके लिए हमारे देश की, हमारे हमारे देश के अंदर इतनी भयंकर, इतनी बड़ी, कोहिनूर से भी ज्यादा बड़ी वो चीज कह सकते हैं। हमारे देश में जो गोल्ड मेडल लेकर आया नीरज चोपड़ा, उसकी जैवलिन, उस नीरज चोपड़ा ने अपनी जैवलिन मोदी जी को दी थी थोड़े दिन पहले एक इवेंट में, वो जैवलिन नरेंद्र मोदी जी ने ऑक्शन कर दी। सोचिए जरा, अब वो जैवलिन जो हमारे देश के लिए गोल्ड मेडल लेकर आई थी नीरज चोपड़ा की वो जैवलिन, वो किसी के घर में, किसी के ड्राइंग रूम में या फिर किसी के हॉल में, किसी के बेडरूम में पड़ी होगी जिसने ऑक्शन में खरीदी होगी, या फिर शायद किसी म्यूजियम में, किसी स्कूल में पड़ी हो। लेकिन क्या ऐसी चीजें ऑक्शन करने वाली होती हैं? क्या ऐसी चीजें देश के लिए धरोहर नहीं है? आखिरकार जो सेल्समैन ऑफ द मिलेनियम है वो इस बात को कैसे समझेगा जिसने तमाम एयरपोर्ट बेच दिए, जिसने तमाम सारी चीजें बेच दी, और अब बात चल रही है कि और पता नहीं किस किस लेवल की चीजें, रेलवे बेचने की बात चल रही है, सड़कें बेचने की बातें चल रही है, उसके लिए आखिरकार एक जैवलिन का क्या ही मोल है, जरा समझिए। लेकिन इस चीज को, ये खबर भी आपके आपके सामने निकाल कर रखना चाहता था। एक और गोदी मीडिया का रखना चाहता हूं, कल का विलाप किस तरीके से आखिरकार कल गोदी मीडिया रोते रोते सड़क पे बिछ गई बुरी तरीके से कि कैसे हमारे मोदी जी नंबर वन बन जाएं, क्योंकि थोड़े दिन पहले सर्वे निकल कर आया था, पता चला था कि मोदी जी की जो पॉपुलैरिटी है वो 66% से 24% पे नीचे आ गई है। वहीं दूसरी तरफ मोदी जी का जन्मदिन था तो गोदी मीडिया लगी पड़ी थी कि कैसे इनकी इमेज को चमकाया जाए और किस किस तरीके के शोज चलाए गए। क्या हमारे देश में असली मुद्दे ही नहीं है बात करने के लिए? क्या प्रधानमंत्री का इकहत्तरवां जन्मदिन ही हमारे देश का असली मुद्दा हो चुका है? यह मैं गोदी मीडिया के लोगों से पूछना चाहता हूं और आपको दिखाना चाहता हूं। जरा देखिए टाइटल, महानायक पीएम मोदी का इकहत्तरवां जन्मदिन, देश दुनिया का सबसे लोकप्रिय नेता महानायक, ये शो चलाया गया न्यूज 18 उत्तर प्रदेश पे। इसके अलावा भी एक और शो चलाया गया और ऐसे तमाम शो चलाए गए। जी न्यूज का शो देखिए, विश्व गुरु भारत के वर्ल्ड लीडर मोदी, विश्व गुरु भारत के वर्ल्ड लीडर मोदी, इस बात का कोई लॉजिक ही नहीं सबसे पहले। लेकिन इस तरीके के शोज चलाकर मोदी की इमेज को चमकाने की कल पूरे दिन पूरे दिन लगातार कोशिश करी गई। अब आगे बढ़ना चाहता हूं, और एक और कल जुमले की बात करना चाहता हूं, जिस जुमले को सबसे पहले एक्सपोज करूंगा, उसके बाद आपको दिखाऊंगा, जुड़े रहिए, दिखाऊंगा उसके बाद आगे चल के कि आखिरकार भक्तों ने मोदी जी को गोबर कैसे खिलाया, बाकायदा वीडियो इस चीज की। लेकिन सबसे पहली चीज जुमला जो निकल कर आया वो ये था कि आज ढाई करोड़ वैक्सीनेशन लगा दिए गए हैं। अगर हमारे पास, हमारे देश के पास ढाई करोड़ वैक्सीनेशन पर डे की कैपेसिटी थी तो ये चीज पहले क्यों नहीं करी गई थी? अपने आप फंस जाते हैं अपनी हिपोक्रेसी के अंदर, अपने आप फंस जाते हैं अपने बुने हुए जाल के अंदर। अगर ये चीज पहले कर सकते थे तो क्या इस चीज को सिर्फ मोदी जी के जन्मदिन के लिए रोक कर जा रोक कर रखा हुआ था? क्या इससे काफी सारे लोगों की जान खतरे में नहीं गई होगी? डेफिनेटली गई होगी। और अगर हमारे देश की इतनी कैपेसिटी नहीं थी और ढाई करोड़ वैक्सीनेशन एक दिन लगाने के बाद चार दिन तक ऑल टाइम लो पे जाने वाला है वैक्सीनेशन, तो आखिरकार ये करके कौन सा बहुत बड़ा तीर गाड़ लिया कहीं पर इन्होंने? ये ढाई करोड़ वैक्सीनेशन की बात भी किस तरीके से लेकिन झूठी थी, ये भी आपको बता देना चाहता हूं। जन्मदिन के दिन भी जुमले फेंके जा रहे थे, जन्मदिन के दिन भी झूठ बोले जा रहे थे। एक लल्लन टॉप की खबर है और पूरा थ्रेड दिया हुआ है, उसमें बताया गया कि आखिरकार कितने सारे लोग जिन्होंने अपनी वैक्सीनेशन का अपॉइंटमेंट लिया हुआ था कल और नहीं गए और कैंसिल करा दिया बाद में, उनको मैसेज आया कि आपकी वैक्सीनेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुकी है। जी हां, आप अपने कानों पे और आंखों पे भरोसा ही नहीं कर पाएंगे, ऐसा झूठ ये लोग बोलते हैं, ऐसी षड्यंत्र को ये लोग रचते हैं। दो करोड़ वैक्सीनेशन, हेल्थ मिनिस्ट्री तक इस चीज को प्रमोट कर रही है, एजुकेशन मिनिस्टर प्रमोट कर रहे हैं, तमाम लोग प्रमोट कर रहे हैं। अब आपको दिखाना चाहूंगा शिवम भट्ट नाम का ये हैंडल, जहां पर इस आदमी ने एक स्क्रीनशॉट तक शेयर करा है, बाकायदा लिखा है कि अद्भुत, आज मेरी वैक्सीनेशन का अपॉइंटमेंट था, तबीयत नहीं सही नहीं थी इसलिए आज नहीं गया, सोचा अगले आ, आ, सोचा आगे लगवा लूंगा, मगर अभी मैसेज आया है कि मेरे भूत को तीन बजकर छह मिनट पर छह सेकंड पर वैक्सीन का डोज लगा दिया गया, सर्टिफिकेट भी तैयार है इस चीज का। अगर इस तरीके से कल दो ढाई करोड़ वैक्सीन लगाई गई है तो क्या फर्क पड़ता है, आप ढाई लाख को लगाइए, ढाई करोड़ को लगाइए। मुझे लगता है कि नंबर्स फज करने में हमारे देश की सरकार ना माहिर हो चुकी है, चाहे वो किसी की मार्कशीट फज करना हो, चाहे वो ईवीएम में आंकड़े फज करना हो, या फिर वो वैक्सीनेशन के नंबर्स फज करना हो, हमारे देश की सरकार को यह काम में महारत हासिल हो चुकी है। और इनको लगता है कि शायद इसमें इनको कोई नहीं पकड़ पाएगा, लेकिन बार बार ये लोग पकड़े जाते हैं। आपको दिखाना चाहूंगा, इनका स्क्रीनशॉट भी उन्होंने शेयर किया है और ऐसे और भी बहुत सारे इसका, इस पूरे न्यूज का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके पढ़ सकते हैं। इसमें कई सारे लोगों ने बात बोली कि हमने वैक्सीन का अपॉइंटमेंट लिया था, वैक्सीनेशन का हमने नहीं लगाया फिर भी, लेकिन हमारे को मैसेज आ गया कि आपको लग चुका है, सर्टिफिकेट आपका इशू हो चुका है। इस तरीके का झोल झाल करके दो करोड़ वैक्सीन पर डे की बात करेंगे। अब मैं बिना ज्यादा देरी करते हुए आपको सबसे पहले एक मजेदार फोटो दिखाऊंगा, बिल्कुल मजेदार, जरा देखिए अपनी स्क्रीन पर। यह है फैंसी ड्रेस कंपटीशन के कल के विनर, जिनका नाम है श्री होम मिनिस्टर श्री अमित शाह जी। जी हाँ, फैंसी ड्रेस पता है क्यों लग रहा है? वैसे ही बहुत अच्छी, बहुत सुंदर पोशाक है, लेकिन ये सिखों पे बहुत अच्छी, हमारे सिख भाइयों पे बहुत अच्छी लगती, लेकिन आप वोट के लिए क्या कुछ भी कर लेंगे? अगर आपको कल को वोट मिल रहे होंगे तो क्या कल को आप केले के पत्ते पहनकर भी फोटो खिंचवा लेंगे? अमित शाह जी से मैं पूछना चाहता हूं, आप एक मंत्री हैं, होम मिनिस्टर हैं, इतने बड़े नेता हैं, क्यों इस तरीके की फैंसी ड्रेस कंपटीशन का फोटो ट्विटर के ऊपर डाल के वोट बटोरने का काम कर रहे हैं? मुझे समझ नहीं आता। और अब जाते जाते मैं आपको दिखाना चाहता हूं वो वीडियो जिसकी आप लोग शुरू से वेट कर रहे होगे। मोदी जी को गोबर खिलाया जा रहा है। मोदी जी को जहां केक, जहां रसगुल्ले, रसमलाई, जहां पर तमाम कलाकंद जैसी चीज खिलाई जानी चाहिए थी, वहीं पर उनको गोबर खिलाया जा रहा है। यानी कि संबित पात्रा ने जो बात बोली थी कि गोबर जो है कोहिनूर से भी ज्यादा कीमती है, उस बात को इन भक्तों ने कुछ ज्यादा ही सीरियसली ले लिया और जरा देखिए उसका रिजल्ट। मैं मुलाकात करूंगा आप सब लोगों से अगली वीडियो में।